नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी YouTube channel UPSC IAS exams में। आज मैं आपका दोस्त KARDAM RAVAL आपके लिए लेकर आया हूं the Indian Express के एडिटोरियल हिंदी के अंदर। आज जो the Indian Express newspaper है उसके अंदर जो भी एडिटोरियल्स आए उसके अंदर से मोस्ट इंपॉर्टेंट दो एडिटोरियल का आज जो है हम कंप्लीट एनालिसिस और डिकोडिंग करेंगे। तो आज की तारीख है 4 जुलाई 2018 वेनसडे, और हम कहते हैं we believe in delivering excellence. तो क्या है खास, हमारा एक वीडियो कोर्स लॉन्च हुआ है जो बहुत ही मार्केट के अंदर लोगों को अप्रिशिएट कर रहा है कि लोग जो है इसके बारे में काफ़ी अप्रिशिएट कर रहे हैं। अब तक 2000 से ज़्यादा लोग यहाँ पर रजिस्टर हो चुके हैं और अभी जो है ये कोर्स लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर स्पेशल डिस्काउंट के साथ अवेलेबल है below 4000 rupees inclusive of taxes. तो यहाँ पर history, geography, economy, environment, ethics, art and culture, science and technology, polity और इंटरनेशनल रिलेशन के 9 सब्जेक्ट्स के प्रीलिम्स और मेंस के वीडियो लेक्चर्स है जो नंबर्स के अंदर 350 से ज़्यादा है। यहाँ पर 350 प्लस वीडियो और पीडीएफ है और जो टाइम फ्रेम है सारे वीडियो का मिला के वो 300 प्लस आवर्स का है। और यहाँ पर 30 ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी है आपके लिए जो आपको जो है आपके नए नॉलेज को टेस्ट करने के लिए हेल्पफुल होगी। उसके बाद यहाँ पर हर महीने आपको फ्री मंथली करंट अफेयर दिया जाएगा। यहाँ पर इस कोर्स की जो वैलिडिटी है ये इसकी यूएसपी है, इसको आप 2019 के मेंस एग्जामिनेशन तक इसको आप एक्सेस कर पाओगे। और यहाँ पर जो है कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप अनलिमिटेड टाइम चाहे पीडीएफ को डाउनलोड करना हो या फिर वीडियो को देखना हो, सारी की सारी चीजें without restriction, no terms and condition जो हमने मेंशन की हो, ऐसी कोई बात ही नहीं है जो हमने यहाँ पर मेंशन ना की हो। और यहाँ पर हम आपको गारंटी देते हैं कि आपके आसपास में जो भी ऑफलाइन क्लासेस हो रहे हैं उसके कंपैरिजन के अंदर ये एक बहुत ही बेटर डील है। और जो प्राइस है it's very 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 much affordable. दूसरी बात, यहाँ पर भी आपको डिस्काउंट मिल सकता है अगर आपके हमारे जो द हिंदू एडिटोरियल के जो वीडियोस है उसके अंदर जो फन फैक्ट में जो क्वेश्चन पूछते हैं उसका सही जवाब अगर आप कमेंट सेक्शन के अंदर देते हैं तो वहां पर जो है आपको सही आंसर के साथ कूपन कोड प्रोवाइड किया जाएगा और इससे भी कम दाम के अंदर यहाँ पर जो है आपको ये कोर्स मिल सकता है। तो कमेंट के अंदर पार्टिसिपेट करना मत भूलिएगा। तो कूपन कोड का गिव अवे चल रहा है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किस तरह से करेंगे आप जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर नीचे लिंक दी गई है वहां पर जो है जाएंगे तो आपको लिंक जो है रीडायरेक्ट करेगी हमारी वेबसाइट www.upsciasexams.com पर। वहां पर आप इजीली रजिस्टर कर पाएंगे। कोई भी क्वेरी हो तो आपके लिए दो रास्ते हैं, वेबसाइट के ऊपर चैट विंडो अवेलेबल है और पार्ट नंबर 2 इसके डिस्क्रिप्शन के अंदर दो मोबाइल नंबर दिए गए हैं, वहां पर कॉल करके भी आप जो है ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो hurry up guys, limited time is available to register for this course at limited price of 4000 और लेस। यहाँ पर जो है पहला the Indian Express का जो एडिटोरियल है वो है यूजीसी के रिगार्डिंग। तो आप सबको पता है कि मॉनसून सेशन के अंदर पार्लियामेंट के 18 जुलाई को जो स्टार्ट होने वाला है और 10 अगस्त तक चलेगा और 10 यहाँ पर दस अगस्त तक चलेगा और अठारह वर्किंग डेज का जो टाइम फ्रेम है वहाँ पर काफ़ी सारा वर्क करना है। तो वहाँ पर और एक नया वर्क ऐड हुआ है भाई, यूजीसी जो है उसके सामने हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन आने वाला है। तो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन क्यों लाया जा रहा है ये हमने बहुत बार डिस्कस कर लिया है, लेकिन यहाँ पर जो है ये राइटर जो है ये कहते हैं कि भाई यूजीसी का ये जो है यूजीसी वर्क करता है, आपको एक्ट पता होना चाहिए। UGC works on the act University Grant Commission Act of 1951। तो ये जो है मर्सी किलिंग या मर्डर से कुछ कम नहीं है। यहाँ पर जो है हायर एजुकेशन जो है उसको जो लाया जा रहा है कंसोलेशन के अंदर, तो ये कोई नया काम नहीं करने वाला है, बल्कि जो काम यूजीसी ने इतने सालों में किया है वही ये करने वाला है। यहाँ पर सिर्फ जो है इस आर्टिकल को पॉलिटिकली कनेक्ट करने की कोशिश की है राइटर ने कि जो एक्सटर्नल प्रेशर्स होते हैं यूनिवर्सिटीज़ को, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को रन कराने के लिए जो सपोर्ट मिलना चाहिए वो सपोर्ट न मिलने के कारण, एक्सटर्नल प्रेशर के कारण जो कहीं ना कहीं है यूजीसी जो है वो फेल हुआ है। यूजीसी की अगर आप हिस्ट्री निकाल के देखें तो बहुत ही लंबी चौड़ी हिस्ट्री है। उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से लेके अब तक जो है बहुत ही सारे प्रशंसनीय काम किए हैं। तो आप जो है यूजीसी को हटाने के लिए उसको इतना ज़्यादा सप्रेस और डिप्रेस करके नहीं बता सकते कि यूजीसी जो है वो एकदम से कुछ काम ही नहीं कर रही और नकारी, और यहाँ पर सिर्फ जो है करप्शन है और जो पैसे बनाने की ये एक फैक्ट्री है कि एजुकेशन स्ट्रीम से जो है पैसे बनाने की जो साजिश हो रही है उसी के रिगार्डिंग जो है ये यूजीसी वर्क कर रही है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। यूजीसी की अगर आप 1951 जो एक्ट है वहाँ पे उनकी एस्टेब्लिशमेंट हुई है, तो आज़ादी से लेके अब तक जो है यूजीसी ने मार्केट के अंदर नॉलेज डिलीवर करने के अंदर बहुत सारे काम किए हैं। ये तो वो बात हो गई जिस तरीके से प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया को हटा के नीति आयोग को लेके आए, तब जो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया ने जो नेगेटिव पॉइंट्स थे प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के वो इतने एग्जागरेट करके बताए गए, उसके सामने ये नहीं बताया गया कि भाई प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के कारण ही जो है आप जो है पुअर कंट्री से एक बड़ी इकोनॉमी जो वर्ल्ड की सेकंड थर्ड लार्जेस्ट और फोर्थ लार्जेस्ट पोजीशन पर आया करती थी वहां तक पहुंचाने में अगर महत्वपूर्ण किसी का योगदान रहा था, एजुकेशन के अंदर सेल्फ रिलायंस अचीव करना हो, सॉरी माफ कीजिएगा, एग्रीकल्चर के अंदर सेल्फ रिलायंस अचीव करना हो, तो ये जो सारे पॉइंट थे तो वो उस टाइम भी प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के थे। तो इसी तरीके से यहाँ पर जो है यूजीसी को आप जो है उनके सारे जो नेगेटिव पॉइंट्स है उनको इतना इलाबरेट करते हुए और बड़ा चढ़ा के बता रहे हो कि भाई जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है वो एकदम से एक ऐसी ऑटोनोमस बॉडी बन चुकी है कि आज जो है वो सारे फैसले सारे तरीके जो है वो अपने आप से कर रहे हैं। और इन्होंने जो है अपने जो टाइम फ्रेम रहा और उस टाइम पे जो गवर्नमेंट रही उस गवर्नमेंट ने यूजीसी का फायदा उठाते हुए जो भी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज की एस्टेब्लिशमेंट की वहां पर जो है अलग अलग स्टेट्स के अंदर तो इन लोगों को भी काउंटर करने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है। तो यूजीसी जो है ये मॉडर्न यूनिवर्सिटी के पाँव रखने की तादाद पर थी, लेकिन यहाँ पर जो है उसका खंडन करना यहाँ पर कंपलसरी कर दिया। और जो मीडिएशन था, प्रिंसिपल्स जो मीडिएशन के ऊपर वर्क कर रहे थे, उसके अंदर भी पॉइंट आउट ये करके बताया गया कि भाई आप सबको ये कोई सीक्रेट वाली बात नहीं है कि यूजीसी के कहाँ कहाँ तक फेलियर है। इवन जो है यहाँ पर इन्होंने जो एक चालू किया था न्यू दिल्ली के अंदर, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम, तो यहाँ पर जो ये प्रोग्राम था वो इतना फेल हुआ और इस प्रोग्राम का जो एस्टेब्लिशमेंट था वो खुद यूजीसी के ही एक्ट की प्रोविजन के खिलाफ था। तो पहले जब वो पिछली गवर्नमेंट आई थी तो पिछली गवर्नमेंट ने इसको चलाने दिया, फिर जैसे ही नई गवर्नमेंट आती है तो नई गवर्नमेंट ने इन पॉइंट्स को कैरी आउट करके बताया कि भाई ये जो सारी चीज़ें आपने चला रखी है एफ वाई यू पी यानी कि four year under graduate programme, ये गलत है। तो फिर उन्होंने रिव्यू बिठाया और जो है प्रोग्राम के रिगार्डिंग जो नॉर्म्स थे उसको चेंज किया। तो एक तरीके से जो आज की जो गवर्नमेंट है वो एकदम से हाथ धो के पड़ी है। जिस तरीके से यूजीसी जो है वो वर्क कर रही है, वहां से उनके राइट्स, उनके पावर्स, उनकी जो ये लोग बोल रहे हैं कि ये एक तरह की डिक्टेटरशिप है, जो बेनवोलेंट रेगुलेटर होना चाहिए उस तरीके से काम नहीं हो रहा है। यहाँ पर जो एकेडमी का परफॉर्मेंस है वो भी वीक है। इवन इसका जो इवेल्युएशन हुआ है और जो फंडामेंटल क्वालिटीज चेकआउट हुई है वहां पर भी पता चला है कि जो एकेडमिक परफॉर्मेंस है वो अप टू द मार्क नहीं है, मिसट्रस्ट है। इवन यहाँ पे इवन जो यूजीसी है उसके अंदर भी जो है इतना ज़्यादा पॉलिटिक्स है कि आप इसके बारे में पब्लिकली डिस्कस नहीं कर सकते। जो एडमिनिस्ट्रेटर्स यहाँ पर वर्क करते हैं उनका भी ये कहना है कि भाई यूजीसी जो है उनकी प्रोफेशनल कमेटी जो है, एटमॉस्फेयर है ट्रस्ट का, वो ठीक नहीं है। तो यहाँ पर जो है इसके हीलिंग पार्ट के अंदर, इसके जो नए चेंजिंग मोड के अंदर ये नहीं सोचा जा रहा है कि किस तरीके से जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन एक्ट और यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के अंदर जो खामियां है उसको निकाल के सुधारा जाए, बल्कि यहाँ पर जो है इसी को हटाने की बात हो रही है और इनके जो पॉजिटिव पॉइंट्स है सारे इग्नोर करके एक सेल्फ गवर्निंग कम्युनिटी जो है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन उसको लाना चाहते हैं। और यहाँ पर जो है फुल ऑटोनॉमी तो यहाँ पर भी नहीं रहेगी, बल्कि जो ऑटोनॉमी की डिग्री होगी वो डिसाइड करेगी कि कितनी ऑटोनॉमी इनको मिलेगी। और यहाँ पे जो है कोई बड़ा इंसान या पैसे वाला जो है यहाँ पर हेड नहीं बनेगा, बल्कि स्कॉलर कम्युनिटी को यहाँ पर लीड करने का और हायर एजुकेशन कमेटी को जो है, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को जो है एजुकेशन फील्ड के अंदर एकेडमिक उस तरीके के अप्रोच को प्रमोट करने की कोशिश करेगा जिससे कि जो है सोसाइटी के अंदर एजुकेशन की मात्रा के अंदर बढ़ोतरी हो। और जो हमारी आज जो हमारी सबसे बड़ी खामी है कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी 100 यूनिवर्सिटीज़ के अंदर हमारी कोई इंस्टीट्यूट नहीं है, कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, तो वहाँ पर जो है हमें स्थान प्राप्त करना है, तो वो भी एफर्ट्स यहाँ पर लगाए जाएंगे। इसके अलावा इवन जो हमारी आईआईटी और IAS है, Indian Institute of Science और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, तो इनका भी कोई अच्छा योगदान इंटरनेशनल फील्ड के अंदर नहीं है। दूसरी बात, ऐसी कई सारी फील्ड्स है जिसके अंदर हम कोर्सेज जो है वो अच्छी तरीके से प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं। तो जैसे अभी हाल ही के अंदर आया था कि भाई नीति आयोग चाहता है कि इंडिया जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पावर हाउस बने, तो उसके अंदर डेटा निकल के आया कि वर्ल्ड के अंदर बाईस हजार लोग ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर पीएचडी कर रखी है, लेकिन उसमें सिर्फ 348 लोग ऐसे हैं जो इंडियन है। तो यहाँ पर ऐसी कई ऐसी स्ट्रीम्स है जिसके अंदर इंडिया को चाहिए कि लोग जो है वो एक्सपर्टाइज नॉलेज वाले हमारे नेशन की यूनिवर्सिटी से हो। तो यूजीसी जो है वो इसमें कहीं ना कहीं फेल हो रहा है। तो इसके अंदर इसके भी यहाँ पर कनेक्शन के और, और एक पॉइंट है कि भाई हम चाहते हैं डीएनए प्रोफाइलिंग बिल्कुल आना चाहते हैं जो मानसून सेशन में आने वाला है। तो वहां पर भी यही एक प्रॉब्लम है कि भाई जो डीएनए प्रोफाइलिंग है उसके अंदर डीएनए के ऊपर पीएचडी करे हुए जो लोग हैं उनकी लिस्ट इंडिया के अंदर बहुत छोटी है, और वो जो भी है वो ज़्यादातर रशिया, जर्मनी, यूनाइटेड किंगडम और यूएसए के अंदर काम करते हैं। इवन कई लोग जो है ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी काम करते हैं। तो यहाँ पर जो है यूरोपियन यूनियन और जो डेवलप कंट्री के अंदर चले गए हैं वो लोग तो ऑब्वियसली इंडिया के अंदर आके काम नहीं करेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ यूजीसी को हटाने का गवर्नमेंट का ये उद्देश्य नहीं बल्कि और भी ज़्यादा उद्देश्य है। इवन जो इंस्टीट्यूशन यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के अंतर्गत पुणे, इलाहाबाद, वाराणसी, मुंबई, हैदराबाद, दिल्ली के अंदर और वेरियस अदर प्लेसेस के अंदर हुए हैं। तो यहाँ पर भी इनको पॉलिटिकली भी तोड़ने की कोशिश की जा रही है। कि जो नई गवर्नमेंट है वो चाहती है कि भाई जो उनकी पिछली गवर्नमेंट थी उनके कंटिन्यूएशन टाइम पीरियड के अंदर जो भी यूनिवर्सिटीज नई नई आई है उनके अंदर कहीं ना कहीं वहाँ के पॉलिटिशियंस के पैसे और नाम जुड़े हुए हैं, प्रॉफिट शेयरिंग जुड़ी हुई है। तो वो चाहते हैं कि ये सारी यूजीसी ही बंद हो जाएगी तो उसके बाद में जो नई बॉडी आएगी वो वहाँ पे रिव्यू वगैरह करेगी और जो यूनिवर्सिटीज है वहाँ पर अगर गलत काम हो रहे हैं, लोगों को यहाँ से चीट किया जा रहा है, ब्लफ किया जा रहा है, पैसा बनाया जा रहा है, तो उसको रोका जाए और जो है यहाँ पर उनके ऊपर ताले भी लगाए जाए अगर यहाँ पर नेगेटिव चीज कैरी आउट होती है। तो अगर ये मुद्दा है कि भाई पॉलिटिकल मुद्दा है एचसीआईएल के एस्टेब्लिशमेंट का, तो ये गलत चीज़ है और ये जो वेपन है वो काफ़ी गलत पॉइंट है। तो आज की इस एडिटोरियल के अंदर इतना ही। दूसरा जो द Indian Express का एडिटोरियल है वो LIC और IDBI bank के रिगार्डिंग है कि भाई life insurance corporation of India जो इंडिया की टॉप इंश्योरेंस इंश्योरर कंपनी है उनको अप्रूवल दी है IRDAI ने, जिसका फुल फॉर्म मैंने आपको पहले भी बताया था, insurance regulatory and development authority of India. इन्होंने कहा कि भाई आप 50% तक के जो शेयर्स है वो IDBI bank के ले लीजिए। डेट रिडन बैंक है IDBI, क्योंकि यहाँ पर IDBI जो वो एक तरह से वर्स्ट परफॉर्मिंग बैंक रही है 2018 के इकतीस मा, इकतीस मार्च के नंबर्स के मुताबिक, क्योंकि इनके पास पचपन हजार पाँच सौ अठासी पॉइंट छब्बीस करोड़ के तो नॉन परफॉर्मिंग असेट है और इनका जो नेट लॉस हुआ है वो आठ हजार दो सौ अड़तीस करोड़ का हुआ है। तो फिस्कल ईयर जो था thirty first August two thousand eighteen, thirty first मार्च 2018 का ये डेटा रहा। तो यहाँ पर जो है इसका क्विक सॉल्यूशन लेके आना और जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स आउट करना इतना इजी नहीं है, क्योंकि जो अभी जो प्रॉब्लम है, जो जो मसला है वो काफ़ी गहरा हो चुका है और जो अमाउंट है वो बहुत ही बड़ा है। तो गवर्नमेंट को इसके रिगार्डिंग सोचना चाहिए, इवन आरबीआई को और जो सेबी है इनको भी इसके बारे में सोचना चाहिए। और जो शेयर्स है वो अगर इस तरीके से यहाँ पर बाय आउट हो जाते हैं तो आर जो LIC है उसके रिगार्डिंग आईआरडीएआई ये कहता है कि भाई आपका जो मेन काम है वो अपने पॉलिसी होल्डर्स के इंटरेस्ट को बचा के रखना है, ना कि जो है यहाँ पर आपके कोई बैंक वगैरह है जो अभी प्रॉब्लम्स के अंदर डूबी हुई है उनको बचाना है। तो यहाँ पर जो है LIC का विजन ये है कि आईडीबीआई को वो यूँ परचेज करना चाहती है। जो ऑफ बीट बात है वो मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर कि पिछले पिछले जो पर्दे के पीछे है उसका क्या राज है। तो भाई HDFC bank, IDBI bank, ICICI bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये चार और एक बैंक ऑफ बड़ौदा, ये पांच, ये पांच बैंक ऐसी है इंडिया के अंदर जो काफी गवर्नमेंट के अंतर्गत बनी हुई काफी अलग-अलग जो संस्थाएं हैं, जो प्रोग्राम से, जो स्कीम से, उसके अंदर एडवाइजरी कमेटी से लेके फंड प्रोवाइड कराने तक का काम और काफी सारे ऐसे काम कर रही है जिसके अंदर गवर्नमेंट के साथ इनका डायरेक्ट कनेक्शन है और कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को ये हर जगह मदद भी करती है और गवर्नमेंट से ये जो है ट्रांजैक्ट भी करती है। तो अगर आईडीबीआई जो है उसकी अगर आप लिस्ट देखना चाहो तो आप गूगल कर सकते हो। आईडीबीआई जो है वो अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को मिला के 50 से भी ज़्यादा जगहों पर गवर्नमेंट के साथ कनेक्टेड है। तो यहाँ पर जो है गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट आईडीबीआई बैंक में और आईडीबीआई बैंक का इन्वॉल्वमेंट गवर्नमेंट के पॉलिसी, स्कीम्स, ट्रांजैक्शंस और जो ऑफिसेस है उसके अंदर बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर LIC जो है वो कहीं इन मुद्दों के ऊपर भी चाहता है कि भाई जो है वो लोग आईआरडीएआई से अप्रूवल ले ले और अप्रूवल लेने के बाद जो है ये चाहते हैं कि भाई जो आने वाला समय है उस समय के अंदर जो है, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा पहली चीज आईआरडीएआई से अप्रूवल मिलने के बाद चाहती है कि भाई इस तरीके की जो बैंक है जिसका गवर्नमेंट के साथ काफी ज्यादा कनेक्शन है तो इन फील्ड के अंदर वो अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना चाहती है। इवन जो LIC है उसके अंदर भी गवर्नमेंट का बहुत बड़ा शेयर है। तो आईडीबीआई के जो शेयर्स लेने के पीछे का राज है वो इवन ये भी है। पर यहाँ पर जो उसके अलावा की एक पॉइंट है वो रीड आउट करनी बहुत जरूरी है। Second point, the LIC which already has holding in over a dozen banks and which has sold over 29 crore policies and has assets under the management of over 28.5 lakh crore has a responsibility to let its policy holders know of the value proposition involved in buying a substantial stake in IDBI Bank.
तो ये भी एक पॉइंट है कि भाई अगर आईडीबीआई बैंक का जो शेयर्स अगर ये लोग लेना चाहते हैं तो भविष्य क्या है इसका, इसके बारे में पॉलिसी होल्डर्स को पता होना जरूरी है, क्योंकि शेयर होल्डर्स जो है आईडीबीआई के उनको प्रोटेक्ट करने से ज़्यादा अच्छी बात यह है कि अपने जो पॉलिसी होल्डर्स है और उनका जो फंड है, उनका जो इंटरेस्ट है, उसको प्रोटेक्ट किया जाए। और यहाँ पर जो फंक्शन है आईसीआईसीआई का, उनके एक्ट के मुताबिक ये है कि भाई जो उनके क्लाइंट है, उनके जो पॉलिसी होल्डर्स है, उनके इंटरेस्ट होल्डर्स है, उनके स्टेक होल्डर्स है, उनके इन्वेस्टमेंट को, उनके पैसे को, उनके फंड्स को, उनके इंटरेस्ट को बचा के रखना। इवन आईआरडीए भी यही कहता है, its mission is to protect the interest of policy holders besides promoting the growth of insurance industry. Growth से भी इंपॉर्टेंट ये है कि आप जो है अपने पॉलिसी होल्डर्स का यहाँ पर जो है ख्याल रखें। The insurance statute also clear says that it has a mandate to regulate the investment of fund by insurance firm. तो बाद में यहाँ पर पॉइंट ये निकल के आता है कि भाई LIC का जो बोर्ड है एंड द इंश्योरेंस रेगुलेटर यहाँ पर जो है indefensible in this case, indefensible in this case, और ये कहती है कि भाई गवर्नमेंट जो है when they should have examined the proposal far more thoroughly and short uh, time. तो यहाँ पर इनका जो अप्रोच है वो ये कहना है, और कंपैरिजन यहाँ पर एक दी गई है कि LIC और आईडीबीआई बैंक का जो मसला है वो सेम वही है जब ओएनजीसी ने जीएसपीसी को बाय करने की बात की थी और बाद में एचपीसीएल को बाय करने की बात की थी, तो मेजर शेयर होल्डर्स थे, उनके इंटरेस्ट को देखना, और जो गवर्नमेंट थी ये भी ये कहती थी कि जो ट्रांजेक्शन हो रहा है उसके अंदर माइनॉरिटी का यहाँ पर उनके इंटरेस्ट का जो है आप ख्याल रख रहे हो कि नहीं रख रहे हो, ये सबसे प्राइम बात है। What is also disturbing is the growing failure to make a distinction between the fund of policy holder or shareholder and the recourse to it by the sovereign and the value destruction of state-owned companies by owner itself, the government. तो गवर्नमेंट जो है खुद ही कंपनी बनाती है, खुद ही लॉसेस होते हैं, तो यहाँ पर जो है अपनी ही दूसरी कंपनी के माध्यम से जो है इसके शेयर्स बाय करने के लिए आ जाती है। तो यहाँ पर जो है पॉलिसी होल्डर का कोई ख्याल नहीं रखा जाता है, ये भी एक पॉइंट है। इंटरेस्ट जो है छोटे-छोटे शेयर होल्डर्स जो है, पॉलिसी होल्डर्स जो है, उनका बचा के रखना, उनके फंड्स को कहीं पर भी ऐसी जगह पर यूज मत कर देना है ताकि जो है ये नॉन परफॉर्मिंग असेट वाला जो झांसा है या फिर जो नेट लॉस वाला जो इश्यू है वहां पर इन लोगों को मुसीबतों का सामना करना पड़े। और the best course would be to call off the proposed deal failing while financial sector regulator RBI और सेबी should step in. तो अगर ऐसे मसले हैं जो वहां पर बैंक्स जो है इतना लॉसेस कर रही है तो वहां पर जो है सेबी को आना चाहिए या फिर जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को आना चाहिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को पॉलिसी फॉर्मुलेट करने का पूरे का पूरा अधिकार है, अपनी बैंक्स के अंदर जो उनको बचाने के लिए जो भी स्टेप्स लेने चाहिए उनका पूरा अधिकार है। इवन यहाँ पर जो है लास्ट मंथ जून के अंदर आरडीबी, आरबीआई की मीटिंग भी हुई थी, वहां पर भी उन्होंने काफी सारे पॉइंट्स रखे थे। इवन कल के द करंट अफेयर्स के अंदर भी हमें पता चला कि सुनील मेहता कमेटी को यहाँ पर जो है अप्रूवल मिल गया है कि जो बैंक्स का जो इश्यू है नॉन परफॉर्मिंग एसेट का और जो इकोनॉमिक ऑफेंडर्स है, फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स ऑर्डिनेंस भी आने वाला है। इवन जो है, अ, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड है उसके अंदर भी अमेंडमेंट आने वाला है। तो ये जो अभी आने वाला जो टाइम पीरियड है 18 जुलाई से लेकर 10 अगस्त के बीच का, ये इतना गर्म पीरियड होने वाला है कि जहां पर बहुत सारी नई नई इंफॉर्मेशन, नई नई अब जो चेंजेस है पॉलिसी के अंदर, एक्ट्स है, बिल्स है, ऑर्डिनेंस है, ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आने वाली है। तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ और सब्सक्राइब करना बिल्कुल से मत भूलिएगा, क्योंकि RBI, SEBI, government of India, parliament से कौन-कौन से बिल्स आए, ऑर्डिनेंस आए, क्या-क्या नई चीज़ें इंडिया के अंदर हो रही है, इसके नेशनल, इंटरनेशनल, इकोनॉमिक और ज्योग्राफिकल इम्प्लीमेंटेशंस के बाद क्या-क्या यहाँ पर इम्पैक्ट्स होने वाले, हर लॉजिक को, हर टॉपिक को यहाँ पर कनेक्ट करके आपके साथ शेयर किया जाएगा रोज शाम को डेली करंट अफेयर्स के अंदर। और जैसे ही एडिटोरियल्स के अंदर आता है हर सुबह यूट्यूब के अंदर सबसे पहले द Indian Express editorial और द हिंदू एडिटोरियल के लिए आपको जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और यहाँ पर जो बेल आइकन है घंटी वाला उसको प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा, क्योंकि आपको जो है तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आपके लिए जो है हम नॉलेज लेके आपके सामने आ गए हैं। और अगर आपको इस वीडियो का एक्सप्लेनेशन और कंटेंट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने सुझाव कमेंट के अंदर बताना मत भूलिएगा और इस वीडियो को हो सके उतना शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आने वाले टाइम के अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए आ रही है। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम।